कि वाइं मजह आना चाहिए जिन्दगी का उद्धिश क्या है जिन्दगी के लाइफ के गोल्स क्या है ऐल्टिमेटली क्या आना चाहिए मज़ाई तो आना चाहिए घाना है और मजय जैसे हो जाना है नहीं सो जाना है कुछ मैं घुझते गुझते क्लास भी कर दे रहना है। जोलेटे फिर आराम से सो जाना ठीक है ना मजा आना चाहिए जिन्दगी में और क्या है कि अच्छा अमीनो एसेड्स क्या है अरे यार अमीनो एसेड्स आपके क्या है प्रोटीन के यूनिट्स तो है यार प्रोटीन जो होती है आपकी प्रोटीन नाम सुना है आपने नहीं सुना है प्रोटीन्स जो होती है वो किस से मिलके बनी होती है अमीनो एसेट से ही मिलके तो बनी होती है है ना तो अमीनो एसेट क्या है यूनिट ओफ प्रोटीन्स है ठीक है प्रोटीन किस से मिलके बनी होती है अमीनो एसेड से मानलो जो आपका ये घर बना हुआ होता है जहाँ पे आप बैठके पढ़ाई कर रहे हैं उस घर में जो छोटी छोटी सी इंट लगी हुई है न छोटे छोटे से पत्थर वही पत्थर मानलो क्या हैं अमीनो एसेड से हैं छोटे छोटे से ठीक है अब उनी छोटे छोटे से पत्थरों ने मिला कि एक पूरा घर या एक पूरा कमरा बना लिया न तो समझे लो उनी छोटे-छोटे से अमीनो ऐसेड स ने मिलके क्या बना लिए भाई आपकी प्रोटींस बना ले ठीक है न? हाँ ग्लुकोस क्या होता है भाई? सिंगल सुगर सिंपल सुगर है सिंपल सुगर है है न? ठीक है भाई? आगे भाई आया समझ में? अब इसे एक आगे है भाई ड़न चलो नेक्स्ट क्वेशन देखो लूब्रिकेंट मुशन इन सेलाइवाइस मेड अपा फ्लार में एक इसने है मुशन का बना होता है क्या है भाई इसका जवाब मारो जल्दी से फड़ावट मारो जल्दी से क्या है भाई फड़ावट कॉश्चन जवाब मारो क्या है भाई क्या है बोलो अरे बोलो न अरे बोलो यार लूब्रिकेंट मुशन इन सेलाइवा इस मेड अप आफ किसका बना होता है भाई गलाइको प्रोटीन्स का किसका बना होता है ग्लाइको प्रोटीन्स का आपके सलाइवा के अंदर प्रेजेंट होता है ठीक है आपके सलाइवा के अंदर प्रेजेंट होता है ये किसके अंदर प्रेजेंट होता है भाई आपके सलाइवा सिलाइवा के अंदर यानि की लार के अंदर आपकी प्रेजेंट होता है क्या ग्लाइको प्रोटीन अरे बहुत बार क्या होता था अपने छोटे में भी सभी लोगों ने किया हुआ होगा मेरा एक दोस्त था फ्रेंड था हमारे बहुत आप इस टाइम पर तो अच्छे अपने लाइफ में बहुत व्यस्त चल रही है वह इस टाइम पर पढ़ाई करते थे छोड़े से थे तो उन्होंने बहुत सारे नोट जो पैसे वैसे फड़ जाते हैं उनको अपने फूंक में लगा के चिपका देते थे ठीक है और वह थोड़ी देर के लिए चिपक भी जाता था अपर जाके दुकान में जहां पिसकर करना हुता था उनको दे देते थे ठीक है तो किस वज़ाइस चिपक जाता था था वहां पर क्या होता था उसमें सलाइवे में अपने लार में घ्लाइको प्रटीनbbles City होते थे जिसकी वजह से वह क्या हो जाता था थोड़ी टॉढ़ी के लिए वो चिपक जाता था ठीक है ना ये ट्रक फिर वो क्या करते थी ऐसे अपनाते रहे उसके बाद उन्होंने गम का इस्तेमाल ही करना बंद कर दिया जबकि उनके पास गम बहुत था आश्रिक थे वह तो आश्रिकों के पास गम तो होता ही है बहुत जादा तो उन्होंन देख लो बीज्ञा ना बढ़ते और गम का इस्तेमाल करें क्योंकि गम तो भरा पढ़ा है इस दनीया में ना ने भरा पढ़ा है ना थीए भाई घ्लाइको प्रोटीन हो गया डंडन ना दन देख लो बिए नेक्स्ट कोस्टिन ना जल्दी से आंसर मारो फड़ा पड़ा म मारो, digestion of both starch and protein is done by, digestion of both starch and protein is done by starch और protein, दोनों का पाचन किसके द्वारा किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है भाई, जल्दी से मारो, क्या कह रहे हैं भाई, क्लासेस डेली यूट्फीप साम को नौ बजी, विवेक, बिल्कुल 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 भाई, बिल्कुल, जल़ी जली बाई जली को जली को सब्सक्राइब 되고 क्रोटिन किसके दवाराथamat की सब्सक्राइब रसके दवारा यानि कि पैंक्रेमक्रेटीन जूस के द्वारा इसको पचाया जाता है इसका पाशन किसकी द्वारा किया जाता है भाई पैंक्रियेटिक जूस के द्वारा किसका स्टार्च और प्रोटीन का डाईएशन किसकी द्वारा किया जाता है भाई पैंक्रियेटिक जूस की द्वारा यानि की अगनास है रस के द् थीजिख़ें एक आपकी में ठीक हैं mm जो की कहा प्रिगांड होती है आपकी इसके कर अंसर सी होजाएगा पंक्रिया टिक जूस बना अधिक नहीं होना है टाइलेन और पेंक्रीटिक उसमें नहीं होना चाहिए बिलकुल भी है ना बेसक माउप से डाइजेशन शुरू हो जाता है कार्वो हाइड्रेट्स का ठीक है ना हाँ लेकिन प्रोटीन का डाइजेशन आपके कहां पे हो जाएगा इंटरस्टाइन में हो होता है ठीक है स्टोमक से शुरू होके तो उसका पैंक्रीयेटिक जूस के द्वारा इसका डाइजेशन होता है किसके द्वारा होता है पैंक्रीयेटिक जूस के द्वारा इसका डाइजेशन होता है क्यों क्योंकि यह पैंक्रीयेटिक जूस है इसका डाइजेशन पैंक्रि स्वार्ट और स्मॉल इंटेस्टाइन डन अरे बोलो यार अरे बोलो यार ठीक है ना भाई कुश्चन्स करने में मजा रहा है कि नहीं आ रहा है मजा रहा है तो फटा फट लाइक बटन दबा देंगे ना राजा बोल राजा बोलो बोलो डाउट हो तो बोल दो जदी फटावाट डाउट बाला कोई सीन ही नहीं उसमें ठीक है हाँ लाइक बटन दबा देंगे बिल्कुल से फटावाट से आगया वड़ें वाई क्वेशन के दर लाइक और शेट हो कि इस मातार का ज़ा तबागे लाइक और शेट हो कि जिए पांचेजार लोड़े दिखजाए